उदाहरण बारह, इनके मान ज्ञात कीजिए। पहला, आठ बटा एक सौ पच्चीस की घात चार बटा तीन गुणित आठ बटा एक सौ पच्चीस की घात दो बटा तीन। हमें आठ बटा एक सौ पच्चीस का घात चार बटा तीन गुणित आठ बटा एक सौ पच्चीस का घात दो बटा तीन का मान ज्ञात करना है। बराबर, सबसे पहले यहाँ देखेंगे आठ बटा एक सौ पच्चीस और आठ बटा एक सौ पच्चीस में आधार एक है, तो हम आठ बटा एक सौ पच्चीस यहाँ पे घातों को हम जोड़ देंगे, क्योंकि यहाँ पे हमने घातांक में गुणा के नियम का प्रयोग कर रहे हैं। तो चार बटा तीन धन दो बटा तीन, यहाँ पे हमने घातांक का नियम, गुणा का नियम, एक घात एम गुणित एक घात एन बराबर एक घात एम धन एन को का प्रयोग किया है, बराबर आठ बटा एक सौ पच्चीस का घात, यहाँ लघुत्तम हमारा चार बटा तीन धन दो बटा तीन का तीन होगा और चार धन दो बराबर छः, तो घात हमारा छः बटा तीन होगा। अब हम छः बटा तीन को जब हम भाग देंगे तो हमें दो प्राप्त होगा, तो ये बनेगा आठ बटा एक सौ पच्चीस का घात दो। अब जब हम आठ बटा एक सौ पच्चीस का घात दो को कोष्टक को खोलेंगे तो हमें प्राप्त होगा आठ बटा एक सौ पच्चीस गुणित आठ बटा एक सौ पच्चीस बराबर आठ गुणित आठ बटा एक सौ पच्चीस गुणित एक सौ पच्चीस बराबर आठ गुणित आठ चौंसठ और एक सौ पच्चीस को जब हम एक सौ पच्चीस से गुणा करेंगे तो हमें प्राप्त होगा पंद्रह हजार छः सौ पच्चीस। यह उदाहरण का हल होगा।
दूसरा, सत्ताईस बटा चौंसठ की घात सात बटा तीन भागित सत्ताईस बटा चौंसठ की घात पाँच बटा तीन। हमें सत्ताईस बटा चौंसठ का घात सात बटा तीन भागित सत्ताईस बटा चौंसठ का घात पाँच बटा तीन का मान ज्ञात करना है। यहाँ पे सत्ताईस बटा चौंसठ आधार जो है दोनों घातांकों में एक है, जिसे हम सत्ताईस बटा चौंसठ का घात सात बटा तीन ऋण पाँच बटा तीन में लिखेंगे। यहाँ हमने घातांकों में भाग का नियम लगाया है। ए का घात m भागित ए का घात n बराबर ए का घात m ऋण n होता है, बराबर सत्ताईस बटा चौंसठ। इसके घात में आधार तीन को हम एक बार लिखेंगे लघुत्तम, और सात ऋण पाँच बराबर हमें दो प्राप्त होगा। तो ये बना सत्ताईस बटा चौंसठ का घात दो बटा तीन। अब हम सत्ताईस का गुणनखंड लिखेंगे तो ये होगा तीन गुणित तीन गुणित तीन, तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, और चौंसठ का गुणनखंड चार के रूप में हम चार गुणित चार गुणित चार लिख सकते हैं। चार चौक सोलह और सोलह चौक चौंसठ। अब इसका जो घात है हमारे पास कितना है, दो बटा तीन बराबर। अब हम इसे तीन गुणित तीन गुणित तीन को हम तीन का घात तीन लिख सकते हैं और चार को चार गुणित चार गुणित चार को चार का घात तीन लिखेंगे और इसका घात जो है हमारे पास दो बटा तीन है। इसके आगे हम अगले पृष्ठ में देखते हैं। बराबर हमें प्राप्त हुआ था तीन का घात तीन बटे चार का घात तीन का घात दो बटा तीन।
बराबर हम इसे तीन बटा चार दोनों अंश और हर में घात तीन है, इसे हम कोष्टक के बाहर लिख लेंगे और फिर गुणित दो बटा तीन। चूँकि हम जानते हैं कि a का घात m बटा b का घात m बराबर a बटा b का घात m होता है। बराबर यहाँ पे हम तीन और तीन को अंश और हर से काट देंगे क्योंकि बीच में गुणा का चिन्ह लगा है, तो हमें मिलेगा तीन बटा चार का घात दो बराबर। अब पुनः हम जो कि तीन बटा चार का घात दो है, इसको अंश और हर में कोष्टक खुलेगा तो ये तीन का घात दो हो जाएगा और चार का घात दो। यहाँ पे हमने पुनः पहले वाला सूत्र लगाया है कि a बटा बी का घात m बराबर a का घात m बटा b का घात m होता है। यहाँ पे हम तीन के घात दो को तीन गुणित तीन बटा चार का घात दो को चार गुणित चार के रूप में लिख सकते हैं और तीन गुणित तीन बराबर नौ बटा चार गुणित चार बटा चार गुणित चार बराबर सोलह। यह उदाहरण का हल होगा।